शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN NEWS को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। भारत सरकार की वित्त मंत्री द्वारा घोषित आर्थिक पैकेज में निगमीकरण करने की घोषणा के खिलाफ आयुध निर्माणी कर्मचारियों के हित में काम करने वाली संयुक्त संघर्ष समिति ने आंदोलन करने की चेतावनी दी है। corona व लॉकडाउन के मुसीबत के चलते केंद्र सरकार ने आयुध निर्माणी के निजीकरण करने का निर्णय के विरोध में ऑर्डिनेंस फैक्ट्री अंबाझरी में कर्मचारी हित में काम करने वाले संगठन ordnance employees union, ordnance factory कर्मचारी यूनियन अंबाझरी, लोकशाही कामगार संगठना अंबाझरी ने भारत सरकार के वित्त मंत्री द्वारा 16 मई 2020 को घोषित आयुध निर्माणी निगमीकरण एवं प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफडीआई की सीमा स्वयं चलित मार्ग के अंतर्गत उन उनपचास प्रतिशत से बढ़ाकर चौहत्तर प्रतिशत और गोको मॉडल इत्यादि का निगमीकरण और अतः निजीकरण का दुर्भाग्यपूर्ण फैसला किया है। इस फैसले के विरोध में अब nagpur आयुध निर्माणी के संयुक्त संघर्ष समिति के पदाधिकारी एवं कर्मचारियों ने आंदोलन करने की चेतावनी पत्र परिषद में दी है। भारत माता की सुरक्षा के लिए आयुध निर्माणी कर्मचारियों ने दशकों से अपना योगदान दिया। वह तीन सेनाओं को निरंतर गोला बारूद आपूर्ति की है। इस महामारी के दौरान रक्षा कर्मचारियों ने कोविड 19 के बचाव के लिए सुरक्षा उपकरण, mask, PPE kit, sanitiser, bed जैसी सामग्री बनाकर दी है। इसके बावजूद महान इतिहास वाले आयुध निर्माणियों को रातों रात निगमीकरण करने का और संवैधानिक एवं अनुचित कार्य केंद्र की बीजेपी सरकार द्वारा लिया गया कदम उचित नहीं है। इस फैसले का संयुक्त संघर्ष समिति की ओर से कड़ी निंदा की गई है। यूनियन एवं फेडरेशन को विश्वास में न लेते हुए जब पूरा देश कोविड 19 महामारी से लड़ने में व्यस्त है, ऐसे समय आनंद फानन में निगमीकरण का फैसला लेकर केंद्र की बीजेपी सरकार ने कर्मचारियों की पीठ में खंजर भोंकने का आरोप लगाया है। संयुक्त कृति समिति ने बताया, कामगारों की अधिकारों से वंचित किया जा रहा है। आत्मनिर्भर भारत के नाम पर देश की अतुल संपत्ति निजी और कारपोरेट घरानों के हाथ में सौंपी जा रही है। corona संकट के आड़ लेकर इमरजेंसी जैसी स्थिति पैदा कर रहे हैं। देश का रक्षा मजदूर सरकार के इस कदम से आक्रोशित है। तीनों फेडरेशन सरकार के इस कदम की निंदा करता है। केंद्र सरकार corona बीमारी के आड़ लेकर देश के मजदूरों के साथ धोखा किया है। केंद्र सरकार को निगमीकरण एवं एफडीआई को बढ़ाने के निर्णय को तुरंत वापस लेने का आह्वान किया गया। आयुध निर्माणियों के निगमीकरण एवं बढ़ोतरी का एक तरफा एवं अन्यायपूर्ण फैसला वापस नहीं लिया गया तो संयुक्त संघर्ष समिति ने आंदोलन करने की चेतावनी दी है। पत्र परिषद में लाल झंडे के महासचिव विनोद कुमार, जेसीएम मेंबर आशीष पासघरे, ओएफकेयू के महासचिव अरविंद सिंह, प्रवीण महल्ले, लोकशाही कामगार संगठन के महासचिव वेद प्रकाश सिंह, कार्य समिति सदस्य सुदर्शन मेश्राम उपस्थित थे।
मैं आपको आपके चैनल के माध्यम से बताना चाहता हूँ कि 16 मई को हमारे माननीय वित्त मंत्री जी ने रक्षा पैकेज के साथ साथ हमारे ऑर्डिनेंस फैक्ट्री कारपोरेशन करने का फैसला जो लिया है, हम यहाँ पर ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के सभी कर्मचारी तथा यहाँ पर संयुक्त कृति बनाई हुई है तीनों तीनों महासंगठनों की, उसके थ्रू इसका विरोध करना चाहते हैं और सरकार से अपील करना चाहते हैं कि जब इस समय में जब पूरा देश लॉकडाउन है तो इस परिस्थिति में कौन सी आना पड़ी कि ऑर्डिनेंस फैक्ट्रियों को कारपोरेशन किया जाए, क्योंकि यही वो फैक्ट्रियां हैं जिन्होंने इस समय में पूरे देश को बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। सभी जगह जितनी भी ऑर्डिनेंस फैक्ट्री है जो रक्षा का सामान बनाती है, उन फैक्ट्रियों ने कोविड के समय में निर्माणियों में हमने सैनिटाइजर बनाए, बेड्स बनाए, साइकिल स्टैंड बनाए, उनको स्टैंड बना के दिए। साथ ही डीआरडीओ ने भी बहुत सारे काम किए, लैब्स के काम किए। हमारा सरकार से गुजारिश है कि इस फैसले को जो लिया गया है इसको वापस करे। यदि ये फैसला वापस नहीं हुआ तो हमारा आंदोलन बहुत ज़्यादा तीव्र होगा। इससे पहले अगस्त माह में भी हमने एक महीने का आगाज स्ट्राइक किया था फेडरेशनों के द्वारा, लेकिन सरकार ने हमें लिखित आश्वासन देने के बाद भी दोबारा से ये निर्णय लिया। हम इस निर्णय की घोर निंदा करते हैं और सरकार से पुनश्च अपील करते हैं कि ये फैसला वापस ले।
आज जो है जो सरकार ने निगमीकरण किया है आयुध निर्माणियों का, यह बहुत ही खेदजनक है और दुर्भाग्यपूर्ण है इस देश के लिए भी और इस सरकार के लिए भी और इस देश के मजदूरों के लिए भी जो केंद्र सरकार इस आयुध निर्माणी के अंतर्गत कार्यरत हैं। क्योंकि यह जो आयुध निर्माणियों का गठन एक नॉन प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन के तौर पर हुआ था, क्योंकि ये इसमें ऐसा कोई प्रोडक्ट नहीं बनता जिसका जब मार्केट में डिमांड हो। ये जो बनाते हैं साजो सामान, हथियार या सेना के लिए जो उपयोग में आने वाले उनके उपस्कर, वो ऐसे चीज़ है कि उनके कपड़े, लत्ते, जूते और जो तो गोले बनते हैं, बम से जो बनते हैं, जो कि भारत पर जब भी हमला हुआ है उस समय जो अब देश की रक्षा के लिए उपयोग में आते हैं ऐसे हथियार और गोले और साजो सामान बनाने वाली निर्माणियों का, जो कि बताया था कि बिना प्रॉफिट के हिसाब से बनाया गया था और इसका गठन आवश्यकता के अनुसार बनाया गया था और इसका नियंत्रण हमेशा सरकार का ही रहना चाहिए। अभी आपको बता दें कि सरकार का नियंत्रण आज जो हट रहा है, निगमीकरण और उसके बाद में निजीकरण अगला कदम होगा, तो जब जब उनका नियंत्रण नहीं रहेगा तो यही जो पूंजीपति या अभी उनका उस समय वे इसको मुंह मांगे दामों पर जब आवश्यकता होगी, जब युद्ध का समय आएगा, उस समय मुंह मांगे दाम पर उसे बेचेंगे और उस समय हमारी सरकार मुश्किल में आ जाएगी, देश के के अस्तित्व की मुश्किल में आ जाएगी, देश की सुरक्षा खतरे में आ जाएगी। इसलिए निगमीकरण का हम पुरजोर तरीके से विरोध करते हैं, देश हित में, मजदूर हित में, और इतना कहकर अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय हिंद, जय भारत।
जिंदाबाद जिंदाबाद। मजदूर एकता जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद।
INBCN news के लिए वाड़ी से सुनील शेट्टी के साथ अभिषेक पांसे की रिपोर्ट।